हां तो guys जैसा कि अब हम लोग जानते हैं कि जंगल का राजा शेर होता है मगर शेर भी कभी कभी सोचता होगा कि क्या मैं जंगल से से बहुत के ताकतवर जानवर उसी जंगल में रहा करते हैं हासो तो हे गाइस कैसे होगे बड़े होगे तो मैं हूएने मल और फरहान और आप लोग देख रहे हो नीचे इंसाइगर वीडियो टूप चैनल हाँ तो गाइस मैं आ चुका हूँ एक और नई वीडियो के साथ और ये वीडियो काफे थ्रिलिंग होने वाला है क्योंकि इसमें हम जानने वाले हैं कि जंगल का असली राजा कौन है तो नंबर एक पर आता है दुनिया का सबसे बड़ा जानवर यानी हाथी एलिफेंट ये जानवर शेर से काफी ताकतवर होता है मगर शेर कभी-कभी इनका शिकार भी कर लेते हैं तो दोनों का पलड़ा एक दम नॉर्मल ह एक तरफ शेर और एक तरफ हाथी को बिठाया जाए तो वजन में तो हाथी शेर से जादा ही होगा मगर शेर जो है वो काफी ब्रेव होता है और हाथी उनसे डड़ते हैं मगर हाथी अगर उनके जुंड के साथ मिलकर शेरों पर हमला कर दें तो यह शेरों को काफी भारी मा नमबरों में से एक माना जाता है क्योंकि इसकी देड़ इंच मोटी खाल की वज़े से शेर जो कि जंगल का राजा होता है इन पर हमला करने से कत्राता है इनके लंबे सींग की वज़े से काफी जादा जानवर इनसे डरते हैं और अगर हमला करने पर उतर जाएं तो एक शेर क को मार सकते हैं तो गेंडे को भी शायद मार दें तो ये था नमबर दो अब बढ़ते हैं नमबर तीन की तरफ हाँ तो नमबर तीन पर आता है हिपोपोटेमस जो की दुनिया के सबसे खतरनाग जानवरों में से एक है और हर साल गेंडों से और शेरों से भी ज्यादा लोगों को मारा करते हैं कई मामलों में ये सामने आया है कि शेर इनका शिकार करते हैं मगर कभी कभी ये जानवर शेरों को भी मार गिराते हैं इसलिए मैंने इन विशायल जानवरों को नमबर तीन पर रखा है यह भी हाती और गेंडों से बहुत डरा करते हैं और उनके पास जाने में कत्राते हैं और ये जानवरों की एक खास बात है ये दिन में ना निकल कर रात को ही चरने निकलते हैं और शेरों का शिकार का वक्त भी ज्यादतर रात के समय ही होता है इस वज़ा से शेरों और हिप्पो पॉर्टेमर्स की मुद्भेड आम बात हो गए है हाँ तो ये था नमबर तीन और अब बढ़ते हैं नमबर चार की तरफ हाँ तो नमबर चार पर मैं एक ऐसे जानवर को रखना चाहूंगा जिसके बारे में आपने नहीं सोचा होगा तो ये है द्रवीही भालू यानी पोलर बियर ये दुनिया का सबसे बड़ा कार्निवोर होता है और मैं इसको इस सूची में इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि ये काफी खतरनाक होता है इसके अलावा ये दुनिया का सबसे बड़ा मानसारी जानवर होता है हाला कि ये जंगलों में नहीं पाए जाते मगर ये आक्टिक और बहुत सारी बरफीली जगाओं पर पाए जाते है और अगर जंगलों में होते तो शेर का पत्ता तो कठे जाता क्योंकि ये भालू शेर से काफी ताकतवर होते हैं और शेर से बड़े भी होते हैं इनका बिल्कुल दूद्ध जैसा सफेद रंग इन्हें बर्फ में ढलने के लिए मदद करता है उसके बाद मैं ये कहना चाहूंगा कि ये भालू बहुत खतरनाक होते हैं और इसके अलावा कुछ नहीं हाँ तो ये था नंबर चार अब बढ़ते हैं नंबर पांच की तरफ हाँ तो नंबर पांच पर मैं एक ऐसे जानवर को रखना चाहूंगा जिसके बारे में आपने बिल्कुल भी नहीं सोचा होगा क्योंकि ये जानवर है ही इतना अनोका तो नंबर पांच पर मैंने रखा है एनाकोंडा को जो कि दुनिया का सबसे विशाल साम तो होता ही है मगर ये बहुत ताकतवर भी होता है इनकी एक कमी की वज़े से शेर इन से ज़्यादा ताकतवर बन गए हैं वो हे इनके पैर नहीं होते अगर इनके पैर होते तो बहुत खतरनाक होते और शेर को भी मार गिराते क्योंकि ये पीछे नहीं देख सकते इसलिए शेर इन पर पीछे से आकर हमला करते हैं और इन्हें मार डालते हैं वरना एनाकॉंडा के लिए इतना मुश्किल नहीं है शेयर को मारना और अगर एक बार ये शेयर को अपनी पकड में जकड लें तो फिर तो शेयर की मौत पक्की है तो इस नमबर पांच के लिए एक लाइक तो बनता है हाँ तो काईज ये से वो पांच जानवर जिन हैं मैं शेयर से भी ज़्यादा ताकतवर कहूंगा क्योंकि ये जानवर शेयर को भी मार गिरा सकते हैं इसके अलावा और भी पांच जानवर हैं जिनके बारे में मैंने सोच रखा है और मैं इस वीडियो के पार्ट टू में उन्हें बताने वाला हूँ तो थैंक यू और जैसा कि आप लोग को मालूम है कि मेरे चैनल पर टॉप टैन वाली सीरीज चल रही है तो इस सीरीज का आनंद लेने के लिए आपको कमेंट में लिखना होगा हेश्टेक सीरीज और आप जिन जानवरों के बारे में जानना चाहते हैं उनका नाम तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू हाँ तो कैसे आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं नेक्स वीडियो में तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे थोड़ा सपोर्ट करें थेंक्यू